लिकिन एक चीज़ जरूर है कि वहां की पब्लिक क्या चाहती है दूसरी तरफ बीजेपी हलकी कहा ये भी जा रहा था कि ट्रेन के नुसार बीजेपी भी बड़क बनाएगी लेकिन यहां पर बिलकुल रुजानों में बहुत बड़ा जो उलट फेर है वो भी देखने को मिल रहा है काटे की टककर उसवक्त नजर आती हुई दिखाई दे रह धर है और बहुमत से इसवक्त कॉंग्रेस पीछे हो गया है इसवक्त पीछे हुई दे पाटे की टककर नोहीं पार्टियों अभी बताया था यह बहुत बड़ा पॉंट है क्योंकि जो टेंड हर्याणा की राजिनीती कर रहा है विधान सबद चनावों का 2000 से लेकर 2019 तक में 5 विधान सबद चनावों की तो और उसमें ट्रेंड के नुसार BJP सरकार में आईगी अगर वैसे ही परिपाटी चलती रही हर्याणा विधान सबद चनावों की तो और रुजानों में तो आफ्टर पर देखी रहे हैं कि जो एक्जिक पोल की रुजान सामने आए तो उसमें कॉंग्रेस बहुमत में नज़र आ रही दे विधान सबद चुनाव 2000-2019 तक में देखें तो वहाँ पर जब भी पिछले विधान सबद चुनाव से मौझूदा चुनाओं के जो परसंटेज वोटिंग अगर वो कम है या एक परसंट या दो परसंट भी बढ़े हैं तो वहाँ पर मौझूदा सरकार या तो खुद या गडबंदन के साथ ही सर्ता में आती है अगर इस तरीके से देखा जाए तब तो बीजेपी सरकार बनाने की संभावनाय बरती हुए नजर आती है फिर गडबंदन के अलावा अपना साल को गई मुझे नहीं लगता ऐसा है लिकिन हाँ अब जो शुरू के रुजहां के जो अपका जो अक्रे आ रहे हैं में लगता है और मैंने पहले भी कहा था अन्य चैनलों के भी मैंने तुबह से बूला है कि शुरू आसी दोर में चुनाओके वंगे साफी लीटी जो इसकी लेकिन जैसे जैसे चुछां दिर्टी का से गए बीजेपी ने काफी चीशों को अपने पस में करना चाल किया और इसको कैसे ना करना चाल किया उसी का रिचल्ट है ये नेक्टी साइट की तरफ जा रहा है अभी थोड़ा और वेश कर दीचे तो मुझे लगता है एक तर गंचे में चीजे काफी स्पष्ट हो जाएंगी और इसकी सर्कार बातें में बिजने जा रही है इसमें भी कई को संसे नहीं रह ज सब्सक्राइब कर दिया सा नोर्स इंडिया के खासकर गोटरों को कि अगर बीजेट की आए कि तो आरक्षन कर देगी सब्सक्राइब कर देगी इसी तरीके से वहाँ पर ये 370 प्रेंचे के गुरुत नहीं लोगों पे कर दिया और वहां प्रेंट की सरकार क्लियर से भी एक रेक्षन लेंगे प्रेंट जी अब जो आप बात क्या रहे थे वो कुछ-कुछ अब नजर भी आने लगी है कि ये तो रुजहान है ये अभी आगे पीछे चलते रहेंगे अभी तक कॉंग्रिस को बहुमत था रुजहानों में और अब बहुमत की तरफ बढ़ती जन्ता पार्टी को दुस्री तरह सागर सिर्फ कश्वीर की बात करेंगे तो वहां मैंने पुना कहा है वहां राजनी सी बड़ी राष्ट नीती है राष्ट की अवशक्ताओं के अरुरू पहा का निड़ने लिए अब चुनाव परिणाम जो भी हो लेकिन राष्ट हित में जो भी निड़ने लेने थे वो भारती जन्ता पार्टी ने लिया है तीन सो सतर पेती से राष्ट के खिलाब थी अगर अटल जी की बात करते हैं तो आप टाड़ा किसकी सरकार में है अर्सिम माराओं जी की सरकार में हटाया किसने कॉंगरेस ने क्यों क्योंकि एक विशेश दल के लोग पकड़ा रहते हैं उसके बाद में पोटा